दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का अपना चैनल ind hindi tech में। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि व्हाट्सएप इस्तेमाल करना हम लोगों का ज़रूरत बन चुका है और इसी बीच व्हाट्सएप की तरफ से एक नया टर्म्स और प्राइवेसी पॉलिसी लाकर रख दिया गया है। यानी कि अगर आप व्हाट्सएप इस्तेमाल करना चाहते हैं तो हर हाल में इसे एग्री करना ही होगा। यहाँ पर व्हाट्सएप ने नया टर्म्स और पॉलिसी में ये बता रखा है कि अब जो है आप लोगों का डेटा जो है फेसबुक के साथ शेयर किया जाएगा। हालांकि पहले भी शेयर किया जाता था, लेकिन बड़े पैमाने पर अब आपका डेटा फेसबुक के साथ साझा किया जाएगा। जो कि इसे साफ शब्दों में समझे तो आप लोगों का जो व्हाट्सएप का डेटा है वो फेसबुक पर इस्तेमाल किया जा सकता है। फेसबुक, इंस्टाग्राम और व्हाट्सएप तीनों को आप एक ही समझ कर चलिए। तो इसी सब चीज़ों को लेकर जो है लोगों के मन में ये चिंता बना हुआ है कि हमारा डेटा सिक्योर रहेगा या नहीं रहेगा, आगे चलकर क्या पता, क्योंकि यहाँ पर पहले ही टर्म एंड कंडीशन हम लोग जो है एक्सेप्ट करके आगे बढ़ेंगे और व्हाट्सएप इस्तेमाल करेंगे तो उसके बाद हमारा डेटा सेफ सिक्योर रहेगा या फिर नहीं रहेगा, जब व्हाट्सएप अभी ही इस तरह के बातें कर रही है। हालांकि व्हाट्सएप का भी यहाँ पर ज़्यादा इस्तेमाल हो रहा है, जो कि हम सभी को पता है कि यहाँ पर पब्लिक सेक्टर बैंक भी अब व्हाट्सएप बैंकिंग की फीचर्स लेकर आई है, जहाँ पर ये लोगों को मैसेज करती है कि आप हमें व्हाट्सएप पर इतना इतना नंबर पर मैसेज कर सकते हैं, इंस्टेंट रिप्लाई मिलेगा, इंस्टेंट जो भी क्वेरी रहेंगे वो आप लोगों का क्लियर हो जाएगा। यहाँ पर दोस्तों इस टर्म एंड कंडीशन में क्या कुछ है इस पर हम एक डिटेल में पहले ही वीडियो बना चुके हैं। अगर आप वीडियो नहीं देखे होंगे तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने सबसे ऊपर लिंक दे दिया है, उस पर क्लिक करके आप वीडियो को देख सकते हैं। देखिए दोस्तों, हम इस वीडियो में जिस एप्लीकेशन के बारे में आपको बताने जा रहे हैं वह एप्लीकेशन व्हाट्सएप से कई गुना सिक्योर है और टेलीग्राम से भी सिक्योर है। उसमें सिक्योरिटी के मामले में अगर कहीं मैसेज करना चाहते हैं या फिर कॉल वगैरह करना चाहते हैं तो वो आप लोगों के लिए सही हो सकता है। तो हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं सिग्नल प्राइवेट मैसेजिंग ऐप के बारे में। हम आपको बता दें कि signal app जो है एक पॉपुलर एप्लीकेशन है जो कि प्राइवेसी के मामले में बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर है, जिसे दुनिया भर में सिक्योरिटी एक्सपर्ट, प्राइवेसी रिसर्चर और एजुकेशनलिस्ट और जर्नलिस्ट बड़े संख्या में यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर इस वीडियो में हम बताएंगे आपको, क्योंकि इसमें आपको end to end encrypted message वगैरह की भी फैसिलिटी मिलती है और ये व्हाट्सएप से ज़्यादा अलग नहीं है, इसे इस्तेमाल करना काफ़ी सिंपल है। तो दोस्तों ये है सिग्नल प्राइवेट मैसेंजर, जो कि आप लोग देख सकते हैं। इस वाले आइकन के साथ आपको यह एप्लीकेशन मिल जाएगा गूगल प्ले स्टोर में। जैसे ही आप सिग्नल सर्च करोगे यह एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर में काफ़ी आसानी से मिल जाएगा। आप इसका बीटा भी ज्वाइन हो सकते हैं। दोस्तों इस एप्लीकेशन की खास बात यह है कि आप इसे ऑफलाइन मोड में भी इस्तेमाल कर सकते हो, और ऑनलाइन मोड में भी इस्तेमाल कर सकते हो। और इस एप्लीकेशन के सिक्योरिटी के बारे में बात करें तो दोस्तों सिक्योरिटी के लिए आपको सोचना नहीं है, बल्कि यह एप्लीकेशन सिक्योरिटी के नाम से ही जाना जाता है। तो यहाँ पर सबसे पहले आप इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लीजिए। इंस्टॉल करने के बाद आपको यह एप्लीकेशन ओपन करना रहेगा। एप्लीकेशन ओपन करने के बाद इस प्रकार के इंटरफेस नजर आएंगे। यहाँ पर आपको कंटिन्यू वाला ऑप्शंस मिलता है और बैकअप वाला ऑप्शंस भी मिलता है, रीस्टोर बैकअप वाला। तो आप लोग अगर पहले से बैकअप बनाए होंगे तो रीस्टोर कर सकते हैं, आगे की वीडियो में बात करेंगे। तो सिंपल से आपको यहाँ पर कंटिन्यू करना है, उसके बाद आपको कंटिन्यू कर देना है। अनुमति आप देना चाहे तो दे सकते हैं, नहीं तो आप नहीं भी दोगे तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। यहाँ पर जो भी अनुमति आपको देना है वो दे लो और नहीं देना है तो वो छोड़ दो। तो इस तरह से आप अनुमति दे सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर मोबाइल नंबर एंटर करना है। जिस तरह से आप व्हाट्सएप अकाउंट बनाते हैं सेम उसी प्रकार से मोबाइल नंबर एंटर करके ओटीपी से वेरीफाई करके अपना नाम वगैरह डालकर प्रोफाइल पिक्चर डालकर आप जो है नेक्स्ट कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, आप जो है ओटीपी वेरीफाई करके आगे बढ़ोगे ना तो यहाँ पर आपको बोलेगा कि आप अपना एक पिन बनाइए सिक्योरिटी के लिए। तो आप अपना एक पिन जरूर बना लीजिएगा, ताकि जब कभी आप आगे चलकर डिवाइस चेंज करें या फिर दोस्तों आप जो है यहाँ पर फिर से ओटीपी डालकर लॉगिन करने आए तो वह पिन डालना पड़ेगा वेरिफिकेशन के लिए। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो है एसएमएस के थ्रू भी यह एप्लीकेशन काम करती है, वो आगे की वीडियो में बताएंगे, तो इसे हम कट करते हैं। अब देखिए यहाँ पर ज़्यादा कुछ आपको बदलाव देखने को नहीं मिलेगा। यहाँ पर जो ऑप्शंस मिलता है यहाँ पर क्लिक करके आप नए लोगों को मैसेज कर सकते हैं। यहाँ पर अगर चाहो तो अनुमति दे सकते हो कॉन्टैक्ट का, नहीं तो इसे आप जो है डेनी भी कर सकते हो। यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि हमारा एक और नंबर है जो मैंने अकाउंट बनाया था, तो अभी मैं चैट करके दिखाऊंगा। तो देखिए दोस्तों, हमने जो है दूसरा नंबर से इस एप्लीकेशन पर मैसेज किया है। जिस तरह से व्हाट्सएप पर करते हैं तो उसके बाद हम चैट को ओपन करते हैं। यहाँ पर कुछ भी अगर मैसेज सेंड करना है तो इस प्रकार से आप लिख कर सेंड कर सकते हैं। और यहाँ पर सेंड वाला में ना आपको इस तरह की आइकन दिखेगा, एक ब्लू रंग का और एक और दूसरा, जो कि यहाँ पर देख सकते हैं, जिसमें लिखा गया है इनसिक्योर एसएमएस। दोस्तों ये क्या होता है कि ये ऑफलाइन आप सेंड कर सकते हैं, जो कि जिस तरह से आप अपने मैसेजिंग ऐप से सेंड करते हैं ना, उसी प्रकार से यहाँ पर ऑफलाइन आप सेंड कर सकते हैं। और नीचे में यहाँ पर जो है सिग्नल का ऑप्शन आ रहा है, तो यहाँ पर ब्लू वाला पर टिक आउट करके उसके बाद ऑनलाइन जो है आप मैसेज को सेंड कर सकते हैं। इस प्रकार से आप चैट कर सकते हैं। यहाँ पर इमोजी वगैरह भी मिलती हैं सेंड करने की ऑप्शंस, जहाँ पर क्लिक करके आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं इस प्रकार से। तो यहाँ पर बिल्कुल जो है व्हाट्सएप की तरह ही यहाँ पर सेंड होता है, जो कि आप लोग देख सकते हैं। अगर सामने वाला सेंड कर जाता है तो यहाँ पर जो है इस तरह से बताया जाता है, ठीक है ना। तो इस प्रकार से आप जो भी मैसेज भेजना चाहो इस तरह से आप सेंड कर सकते हैं और काफ़ी फास्ट आप इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों यह जो एप्लीकेशन है वो थोड़ा सा स्लो एप्लीकेशन है, जो कि इसे इम्प्रूव करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अगर हम फोटो वगैरह के बारे में बात करें तो यहाँ पर जो है आप क्लिक करके फ़ोटो भेज सकते हो, वॉइस रिकॉर्डिंग भेज सकते हो।
सारा सुविधा आप लोगों को यहाँ पर मिल जाती है। तो यहाँ पर आप एक ग्रुप भी बना सकते हो, न्यू ग्रुप पर क्लिक करके उसके बाद काफ़ी आसानी से यहाँ पर ग्रुप बना सकते हो। आपका जो नंबर वगैरह है वो कॉन्टैक्ट से खोजा जाएगा, उसके बाद आप ग्रुप बना सकते हो। सेटिंग्स में आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। देखिए ऊपर में यहाँ पर S M S and M M S की ऑप्शंस आता है, यहाँ पर आप ऑफ रखिएगा अगर आप इसे डिफ़ॉल्ट मैसेजिंग ऐप नहीं करना चाहते हैं अपने डिवाइस का। तो अगर आप इसे ऑन रख दीजिएगा ना तो जो भी मैसेज वगैरह होगा आपको signal app में ही नज़र आएगा। जो भी आपके बैंक की तरफ से आएंगे या फिर कोई बंदा ऑफलाइन मैसेज करेगा ना, तो उस तरह से आपको यहाँ पर जो है अगर ऑन करोगे तो आपको signal app में ही नज़र आएगा और यहीं से आप जो है रिप्लाई दे सकते हो। अपने डिवाइस का मैसेजिंग ऐप इस्तेमाल नहीं करना चाहते हो तो छोड़ सकते हो यहाँ पर ऑन करके, ठीक है ना। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर थीम वगैरह भी आप काफ़ी आसानी से चेंज कर सकते हो, लैंग्वेज का भी ऑप्शंस मिलता है आपको। तो यहाँ पर थीम वगैरह जो कि डार्क लाइट ये ऑप्शंस आपको मिलते हैं, लैंग्वेज का भी यहाँ पर ऑप्शंस मिलते हैं जो कि काफ़ी सारे लैंग्वेजेस आप लोगों को यहाँ पर मिल जाता है। चैट एंड मीडिया का ऑप्शंस आता है, जिस तरह से आप जो है व्हाट्सएप पर सेटिंग्स करते हो मीडिया ऑटो डाउनलोड वगैरह का, तो वो ऑप्शंस भी आप लोगों को यहाँ पर मिल जाता है, जो कि आप चाहो तो डाउनलोड कर सकते हो वाईफाई या फिर मोबाइल डेटा से। तो यहाँ पर वो ऑप्शंस भी मिल जाता है। उसके बाद यहाँ पर सिस्टम इमोजी वगैरह का भी ऑप्शंस मिलता है। आप अपने चैट का बैकअप भी बना सकते हो, जो कि एक्सटर्नल स्टोरेज में आप बैकअप बना सकते हो। और उसके बाद जब कभी आप जो है एप्लीकेशन में मोबाइल नंबर डालकर लॉगिन करने जाओगे उस समय रीस्टोर की ऑप्शंस मिलता है, आप लोग रीस्टोर कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर स्टोरेज बताया जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर लिंक डिवाइस की ऑप्शंस आता है, आप अपने डिवाइस को यहाँ से लिंक कर सकते हैं प्लस वाले ऑप्शंस पर क्लिक करके काफ़ी आसानी से। जिस तरह से आप लोग जो है व्हाट्सएप वेब का इस्तेमाल करते हो सेम उसी प्रकार से। उसके बाद एडवांस फीचर्स भी मिलते हैं, जो कि यहाँ पर पिन सेटिंग का ऑप्शंस मिलता है। अगर आप अपना अकाउंट डिलीट करना चाहते हो तो डिलीट अकाउंट पर क्लिक करके आप अपना अकाउंट को डिलीट कर सकते हो। यहाँ पर नोटिफिकेशन के बारे में बात करें तो नोटिफिकेशन सेटिंग्स भी आप लोगों को मिल जाती है। उसके बाद चैट में भी कुछ सेटिंग्स मिलता है, यहाँ पर क्लिक करके डिसअपियरिंग मैसेज का फीचर्स आपको मिल जाता है, डिसअपियरिंग मैसेज का। अगर आप चाहते हो कि हम जो भी मैसेज करें वो 30 सेकेंड, 1 मिनट, 30 मिनट ऐसे करके डिलीट हो जाए, या फिर यहाँ पर एक वीक में या वन डे में, तो आप यहाँ पर टाइमर लगा सकते हो। उसके बाद जो भी आप मैसेज करोगे ऑटोमेटिक यहाँ पर डिलीट हो जाएगा। यहाँ पर आपको वीडियो कॉल का भी ऑप्शंस मिलता है, वॉइस कॉल का भी ऑप्शंस मिलता है। व्हाट्सएप के मुकाबले वॉइस कॉल और वीडियो कॉल काफ़ी ज़्यादा क्लियर आप कर सकते हो। क्वालिटी वीडियो कॉल का बहुत ही अच्छा है, जो कि आप एक बार करके ट्राई करके देख लेना। तो यहाँ पर व्हाट्सएप के बदले में आप चाहो तो इस एप्लीकेशन के साथ जा सकते हो। अगर सिक्योरिटी का ज़्यादा चिंता हो रहा है व्हाट्सएप पर तो आप इस एप्लीकेशन का इस्तेमाल कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर ब्लॉक वाला भी ऑप्शंस मिल जाता है, तो कहीं ना कहीं आपको जो है लगेगा कि व्हाट्सएप हम इस्तेमाल कर रहे हैं, व्हाट्सएप ही इस्तेमाल कर रहे हैं, क्योंकि व्हाट्सएप से फीचर्स अलग नहीं है।
अगर सामने वाला बंदा टाइपिंग कर रहा होगा तो यहाँ पर आपको बताया जाएगा कि चलो सामने वाला बंदा टाइपिंग कर रहा है। जैसे अभी आप देख सकते हो दूसरा डिवाइस से हम टाइपिंग कर रहे हैं तो यहाँ पर जो है बताया जा रहा है कि सामने वाला बंदा टाइपिंग कर रहा है, ठीक है ना। और टाइपिंग करना छोड़ दोगे वैसे ही यहाँ पर बता दिया जाएगा कि भाई सामने वाला बंदा अब टाइपिंग नहीं कर रहा है। और धीरे धीरे इस एप्लीकेशन में जो है फंक्शंस बढ़ाए जाएंगे, फीचर्स बढ़ाए जाएंगे, तो इसके लिए आपको चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पर इस एप्लीकेशन में आप जो है फाइल वगैरह भी शेयर कर सकते हो, जो कि यहाँ पर प्लस वाले ऑप्शंस पर क्लिक करके उसके बाद यहाँ से जो है आप गैलरी से सिलेक्ट कर सकते हो, पीडीएफ वगैरह आप लोकेशन वगैरह सारा कुछ यहाँ पर शेयर कर सकते हो काफ़ी आसानी से। तो यहाँ पर हमने इस एप्लीकेशन के बारे में आपको छोटा मोटा थोड़ा बहुत जानकारी दे दिया है। धीरे धीरे आप इस एप्लीकेशन को इस्तेमाल करने लगेंगे, उसके बाद आप लोग जो है सारा फैसिलिटी इसमें का जान जाएंगे और कैसे कैसे ये एप्लीकेशन का फंक्शन है वो सारा कुछ जान जाएंगे। तो आप लोग पहले इस्तेमाल करके देखिए, अगर आपको अच्छा लगता है तो वीडियो के नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको यह एप्लीकेशन कैसा लगा। अच्छा लगता है तो अच्छा बताएं, अगर आपको यह एप्लीकेशन ख़राब लगता है, बुरा लगता है तो आप जो है ज़रूर कमेंट करें। साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और इसी प्रकार के वीडियो प्राप्ति के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। हालांकि यह एप्लीकेशन आप लोगों को थोड़ा सा स्लो देखने को मिल सकता है, लेकिन धीरे धीरे यह एप्लीकेशन भी इंप्रूव हो जाएगा। तो मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में, हमें दीजिए इजाज़त, तब तक के लिए गुड बाय।